फिर तो रोहित को कर देना चाहिए टीम से बाहर ये आंकड़े नहीं है उनके पक्ष में श्РИलंका की खिलाफ पहले वंडे में उपनिय रोहिशर्मा फ्लॉप रहे वो सिर्फ चार रन बना कर रन आउट हुए श्री लंका में रोहित के आंकड़े अच्छे नहीं हैं वो हमेशा ही फ्लॉप रहे हैं रोहित ने अब तक श्री लंका में 22 मैच खेले जिन में 14 के बेहत शर्मनाक एवरेज के साथ सिर्फ 285 रन बना सके इस दोरान उन्होंने सिर्फ एक हाफ सेंचुरी लगाई स्री लंका के खिलाब 264 रन की वंडे इनी खेलने वाले रोहित पर अब तीम से बाहर होने का खत्रा मंडर आ रहा है और उनके लिए खत्रा बन कर उभरे हैं अजिंग के रहाने रोहित शर्मा वेस्टेंडिस के खिलाब भारत के पिछली वंडे सिरीज नहीं खेले थे इस सिरीज में उनकी गैर मौजूदगी में जिनके रहाने को उपनी का मौका मिला रहाने ने इस मौके का पूरा फैदा उठाते हुए पांच वंडे में कुल 336 रन बना डाले रहाने ने इस सिरीज में एक सेंचुरी और तीन हाप सेंचुरी लगाई बेस्ट स्कोर उनका 103 नौट आउट रहा जबदस्ट पर्फॉर्मेंस के कारण वो मैं आफ दस्रीज भी बने इसलिए रोहित के जगह लेना चाहिए रहाने को रोहित के लिए श्रिलंका दोरा कभी भी अच्छा नहीं रहा यहां खेले गए पिछले 10 वंडे में उन्होंने सिर्फ 37 रन बनाए हैं उनका ये रिकॉर्ड पहले वंडे से भी जारी है और सिर्फ 4 रन बनाकर वो रन आउट हो गए थे इसलिए दूसरे वंडे के लिए टिम्स में रोहित की जगह रहाने को जगह मिलनी चाहिए जो लगतार अच्छा पर्फॉर्मेंस कर रहे हैं धर्नेबाद